सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां कैसा रहेगा आपका दिन सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी अगर सहच जैसा मेठा पढ़ नाम चाहिए तो मधुमक्खियों की तरह एक रहना जैरूरी है चाहे वो दोस्ती हो परिवार हो या संगठन कमजोर तब रुपते हैं जब वो ठक जाते हैं और विजेता तब रुपते हैं जब वो जीत जाती हैं हम चीजों को उस तरह से नहीं देखती जिस तरह से वे हैं बलकि हम चीजों को उस तरह से देखते हैं जिस तरह से हम हैं आज का पंचांग 15 फर्वरी 2020 देश शनीवार फागुन मास के कृष्ण पक्च की सब्तमी तिथी सम चार बच कर उन्दिस मिलट तक रहेगी इसके उपरांत अश्टमी तिथी प्रारम हो जाएगी विशाखा नामक नक्षत्र सुबा पांच बच कर नौ मिलट तक रहेगी इसके उपरांत अनुराधा नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्थात असुपसम में सुबा नौ बच कर पचास मिलट सी ग्यारा बच कर तेरा मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्थात सुपसम में दोपहर बारा बच कर तेरा मिलट सी बारा बच कर अंठा मन मिलट तक रहेगा आशन्द्रमा तुला रासी पर रात्री 11 बचकर 19 मिलट तक रहेगी इसके उपरान व्रिशक रासी पर संशार करेगी और आशोर्य कुम राशी पर रहेंगे मेश राशी 15 फरवरी 2020 देन शनीवार आश आप घर के काम में बहुत वेस्तर रहेंगे अशना का आपके मित्र आप से मिलने आपके घर आ सकते हैं उनके साथ का खूब मचा लें लेकिन आज आश आपको अपने काम पर भी ध्यान देना है इसलिए काम वा मस्ती के बीच संतोलन बना के रखें दूशरों लोग आपके युग्यता की प्रशंशा करेंगी इस समय आप लोगों से अधिक मिलना और बाच्छित करना चाहेंगी आप किसी भी ग्रीकारे के लिए पूरी तरह से तयार हैं अभी आपके पिता या पिता के समान किसी वैक्ती को आपकी मदद की जोरत होगी या वो आपकी सहायता कर सकती है समय रहते किसी दोस्ते से मिली मदद से आप फिर से जीवन में वापस आपाएंगी जिन बदलाओं का आप विरोत करते आ रहे हैं उनकी महत्तों आपको अब समझ में आएगी और आप खुद उन्हें करने की प्रक्रिया शुरू करेंगी आपकी वहारी जरूरतों के रास्ते में अपने एहम को ना आने दी शौधानिया आपके जीवन की आलोचक जो आपका अच्छा नहीं चाहती उन्हें नजर अंदाश करना बहतर होगा आप उन चीजों के बारे में चिंता कर शकते हैं जिनके जरूरत नहीं है अगर चीज़े आपके अप एक च्छाओं के मताबिक नहीं होती तो आपने रास महसूस करेंगी लव लाइफ की बात करें तो ग्रहों के इस सिति आपके लव लाइफ के लिए बिलकुल उप्यूपता है अपने दोस्तों के साथ बाहर चाकर मशे करना ना भूले यह समय उस पिछले शम्मन को भी आगे बढ़ाने के लिए सही है जिनके बारे में आपके दिमाग में काफी शंदेह थी करियर की बात करें तो आप अपने चम्मता को दुश्रों को आगे बढ़ने में शमर्पित करें और चीजों को व्यवस्तित एवं शंगर्ठित करें इससे आप अपनी कठोर मेहनत के बल पर मान्यता और प्रतिष्ठा अर्शित करेंगी आपके व्यव में वृद्धी हो शक्ती है इसलिए अपने खर्शों और निवेश को कम करी शेहत की बात करें तू आपको अच्छे अपने ओपिस के काम के कारण बिना बात की चेंता और तनाव रहीगा आपको यह समझने की जवरत है कि आप हर किसी को खुश नहीं रख सकती ऐसा करने की गोसे से आप वर्थ का तनाव भी मूल लिंगी जिससे आपकी सेहत प्रभावित होगी इन सब चीजों के इस्थान पर आपको काम से छुट्टी लेकर आराम करने की जवरत जिससे आपी उर्षब बनी रही आज का उपाय आज अप उड़त की दाल दान करी जीवन में हमेशा सकरात्मक सुझ के साथ आगे बढ़ते रही आपका दें शुब हूँ